So hello guys, welcome to Zahidulblogger YouTube channel. तो आई होप कि आप उतना अच्छे नहीं होंगे जितना एक्चुअली होना था, क्योंकि ये जो गूगल का अपडेट है ना, बहुत सारे लोग अब पैनिक में है। हो सकता है आप भी हो, आपका साइट भी हो सकता है डी इंडेक्स हो गया होगा। तो अगर आप इतने सारे पैनिक लेके चलोगे तो बहुत सारे प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। कि ये जो अपडेट का टाइम अभी चल रहा है ना, आप उसको वहीं पर रहने दीजिए, जो अभी आपका वेबसाइट जो स्टैट्स में है उसको आप वहीं पर ही छोड़ दो, क्योंकि ये टू से थ्री मंथ लेगा तभी जाके एक एक्चुअल रिजल्ट शो कराएगा गूगल। तो आप इसको ऑलरेडी रीड कर चुके होंगे कि इस अपडेट किसके बारे में है। सबसे पहले तो ये कह रहे थे कि ये फोर्टी परसेंट जो स्पैम कंटेंट है गूगल में उसको वो हटाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली मेंशन कर दिया कि ये जो लो क्वालिटी कंटेंट है, अनओरिजिनल कंटेंट है, अराउंड फोर्टी परसेंट उसको सर्च रिजल्ट से हटाएगा। तो ये क्या हो गया कि इसका मेन मोटो यही है कि एआई रिलेटेड जो बाल्क में कंटेंट क्रिएट कर रहे थे ना, उसको हटाए। इसका एक्चुअली में इसका यही मोटो था। लेकिन हुआ क्या, जो मैनुअल कंटेंट था, जो एक्चुअली रिसर्च करने के बाद प्रोड्यूस किया गया था, उस वो वैसे बहुत सारे साइट को डी इंडेक्स कर चुका, लेकिन ऐसे साइट भी इंडेक्स हो रहे जो डी इंडेक्स हो चुका है। तो मैं आपको दिखाऊंगा एक साइट जो कि बहुत पॉपुलर है, वो डी इंडेक्स हो चुका था इस अपडेट के दौरान, लेकिन वो अभी इंडेक्स आ गया। तो आपके साइट अगर डी इंडेक्स हो गए तो आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप अपने साइट में चेंजेस करना स्टार्ट कर दोगे तो आप ये जो रीज़न है ना, इसको फुलफिल कर लोगे। इसका मतलब है कि ये जो क्राइटेरिया आप बताया कि स्केल कंटेंट अब्यूज़, ये एक क्राइटेरिया है, site reputation abuse and expired domain abuse, right. तो आप अगर अपने कंटेंट में चेंजेस लाना स्टार्ट कर दोगे तो गूगल समझेगा कि आप इस थ्री कैटेगरी के अंदर हो, राइट। तो आपको यही करना पड़ेगा कि आप जिस कंटेंट, आप जिस स्टेज पर अभी हो वहाँ पर ही आप स्टॉप कर दो अभी, और आपको वेट करना पड़ेगा at least two to three month. तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि एक जो पॉपुलर साइट है, आ, ये जो तीन पॉपुलर साइट है, मैं आ, इसको ऑनलाइन रिसर्च करने के बाद ही मिला, लेकिन ऐसे बहुत सारे साइट है जो कि आपको गूगल में मिल जाएगा और सर्च करने के बाद आपको मिल जाएगा पूरा डाटा, आपको वापस होगा कि कितने सारे ट्रैफिक, कितने सारी वेबसाइट डी इंडेक्स हो चुका है। हालांकि उसमें बहुत सारे ट्रैफिक था और वो क्वालिटी फुल भी साइट है और उनमें से बहुत सारे ए आई भी साइट है, ठीक है। तो ये जो साइट है इसका आप ट्रैफिक स्टार्ट देख सकते हो कि thirty one thousand, twenty two thousand, eleven thousand as per S M रस, लेकिन ये अभी डी इंडेक्स हो चुका है।
तो इसका एक्चुअल रीज़न अभी तो नहीं पता, लेकिन हो सकता है कि गूगल में जो एआई रिलेटेड कंटेंट को डिटेक्ट करने के लिए जो एल्गोरिदम था ना, उसमें से कुछ गलती से ये सा-, ये ऐसे टाइप का जो साइट है वो डी इंडेक्स हो चुका है। अच्छा, तो यहाँ पर और एक साइड में आपको दिखाता हूँ कि ये डी इंडेक्स हो जाने के बाद भी फिर से इंडेक्स हो गया। ये इसका ट्रैफिक आप देख सकते हो 6 मिलियन पर मंथ इसका ट्रैफिक था। तो आप सोच सकते हो कि ये जब डी इंडेक्स हो चुका था तो उसका दिमाग क्या हो गया था, ठीक है, वो, वो कितना फ्रस्ट्रेटेड हो गया था। तो इसीलिए मैं आपको कहूँगा कि ये जो अपडेट रोल आउट हो रहा है इसको आप टाइम दीजिए और उतना पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है कि Blogging Dead हो गया, ये सी डेड हो गया, गूगल में आप, आप वेबसाइट रैंक नहीं होगा, ठीक है, ऐसी बात नहीं है। आप ये, ये गूगल का कुछ नया अपडेट नहीं है, इससे पहले भी बहुत सारे अपडेट आए थे गूगल में और इसी तरह जो लो क्वालिटी साइट था वो ऐसी तरह ही हटते गए और उसमें से अच्छे साइट भी पेनलाइज हो गए। लेकिन ये Blogging कभी ख़त्म नहीं होगा। अभी, अभी, अभी मेरा एक्सपीरियंस यही कह रहा है, क्योंकि अब जो ज़माना चल रहा है ना, वो एआई के कंटेंट को फोकस करते ही सब लोग कंटेंट को क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, और ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला। बहुत सारे मार्केट में ऐसे टूल आएगा कि एआई को रिफाइन करके उस, उसको क्वालिटी उतना भी अच्छा करके कंटेंट को क्रिएट कर देता है, ठीक है। तो मेरा, मेरा यही ख्याल है कि इसको आ, कभी भी बंद नहीं कर सकते, क्योंकि एआई रिलेटेड जो कंटेंट है आप उसको रीड करोगे तो आपको भी नहीं पता चलेगा कि ये कंटेंट एक ह्यूमन लिखा है क्या एआई लिखा है, ठीक है। मैं क्वालिटीफुल एआई की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आप चैट जीपीटी को इंस्ट्रक्शन दोगे, वो जो कंटेंट देगा, अगर उस पर ह्यूमन टच नहीं दोगे ना तो वो उसमें क्वालिटी नहीं आएगा। तो ह्यूमन टच देने के बाद, प्रूफ रीड करने के बाद और फैक्ट चेक करने के बाद जो कंटेंट का आउटपुट होता है वो बहुत अच्छा होता है। तो ये जो ज़माना चल रहा है इसमें एआई को गूगल जितना, जितना वो इसे डिटेक्ट कर रहे हैं ना, वो नेक्स्ट फ्यू ईयर में वो भी डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अभी आप देख सकते हो कि एआई को डिटेक्ट करने के लिए जो अपडेट यहाँ पर दिए थे ना, उसमें से बहुत सारे मैनुअल का साइट जो है वो डी इंडेक्स हो गया, हालांकि वो फिर से इंडेक्स होने लगी। तो इसका मतलब ये कि ये अभी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, उसका एक्चुअल रिजल्ट क्या है किसी को नहीं पता। तो आप जो काम कर रहे हैं उसको कंटिन्यू करते रहे और उतना पैनिक ना हो, क्लम डाउन, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि गूगल के अलावा और भी हम किसी तरह से गूगल हम लोग अपने वेबसाइट में ट्रैफिक ले सकते। तो आ, मैं यहाँ पर रीड कर रहा था रेडिट में एक कमेंट में यहाँ पर है कि एक आ, यहाँ पर आ, ये कह रहे थे कि इसका एक न्यू ये एक न्यू ब्लॉगर है, ठीक है, उसमें थोड़ी बहुत ट्रैफिक आ रहे थे, लेकिन ये अपडेट आने के बाद सिग्निफिकेंटली ये ड्रॉप हो गया। तो इसका साइड भी यहाँ पर दिया है, तो इसको आप खोल के देखोगे ना तो आपको बहुत अच्छे साइड ये आपको दिखेगा। ये आप देख सकते हो कि इसका कंटेंट का स्ट्रक्चर जो है, हालांकि ये बहुत हाईली कॉम्पिटिटिव के नीचे ये प्रोटीन शेक ये बहुत ही हाईली कॉम्पिटिटिव नीचे, लेकिन फिर भी वो गूगल में रैंक कर रहा है। अच्छा, तो मैं एक बार एस एम में आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर देख सकते हो कि इसका स्टार्ट्स अभी टू फिफ्टी फाइव कह रहे हैं और टू पॉइंट वन के कीवर्ड वो रैंकिंग डिक्रीज हो गया। अच्छा, तो इसका स्टार्ट भी आप देख सकते हो कि यहाँ पर ट्रैफिक ऑर्गेनिक कीवर्ड का भी हाई पिक में है। तो ये जो साइट है इसका आप अगर कमेंट पढ़ोगे ना तो ये कह रहे हैं कि I am doing very well in Pinterest. तो इसका मतलब ये है कि गूगल ही सिर्फ एक प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ से हम लोग ट्रैफिक उठा सके, उसके अलावा और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जिसको हम लोग टारगेट कर सकते हैं। तो इन 2024 हम लोगों को गूगल के अलावा और भी जो प्लेटफॉर्म है उसको टारगेट करना चाहिए, ठीक है। तो ये आपको दे, ये जो उसका साइट है ना, ये जो कह रहा था कि उसका पिंटरेस्ट में अकाउंट है उससे ट्रैफिक मिला, तो मैं सर्च करने के बाद इसका पिंटरेस्ट अकाउंट यहाँ पर खोल के रखा हूँ। हाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अच्छा, तो मैं एक बार लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ कि इतना इसका कितना मंथली ट्रैफिक आता है। तो आप देख सकते हो कि मंथली व्यू है four lakh forty three thousand, समझ रहे हो ना आप। तो इस पिंटरेस्ट में ओनली 123 फॉलोअर्स में भी ये इतना अच्छा व्यू ले रहे हैं, तो इसका मतलब है इसमें से बहुत सारे ट्रैफिक अपने वेबसाइट में जा रहे हो ना। तो गूगल के अलावा भी ये ट्रैफिक जनरेट कर रहे हैं, तो ये बेनिफिट ले रहा है अपने वेबसाइट में अपने कंटेंट डालने के बाद और उसको पिंटरेस्ट में मार्केटिंग करने के। तो आपको भी यही करना पड़ेगा कि आप अपने साइट को गूगल में जो टारगेट कर रहे हैं वो टारगेट करो, लेकिन उसके साथ साथ और भी जो प्लेटफॉर्म है उसको आपको टारगेट करना पड़ेगा। मैं यहाँ पर आ, तीन वेब आपको बताता हूँ कि कुआरा भी आप टारगेट कर सकते हो कि कुआरा पर अभी बहुत सारे कीवर्ड को गूगल रैंक दे रहा है, तो आप उसको अपना जो नीश है उसके रिलेटेड जो क्वेश्चन वहाँ पर ऑलरेडी कर चुका है ना, आप उसको जाके आप आंसर दे सकते हो ताकि आपको वहाँ से अच्छे खासे ट्रैफिक मिल सके। क्योंकि आप देख सकते हो बहुत सारे ऐसे क्वारी को आप अगर गूगल में सर्च करोगे तो मोस्ट ऑफ द क्वारी में क्वारा रैंक कर रहा है और उसके साथ साथ रेडिट भी, ठीक है। तो आप इस दोनों प्लेटफॉर्म को यूज़ करना स्टार्ट कर दो, ठीक है, ताकि आपको गूगल के अलावा भी ट्रैफिक आना आ जाए। और एक जो मैं आपको बताऊँ कि पिंटरेस्ट, तो पिंटरेस्ट आप आपका जो नीश है आप उसको आ, किसी भी तरह से ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आ, तो आपका जो नीश है उसको आप यहाँ पर सर्च करो, आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपका जो कंप्यूटर है और आपका नीश रिलेटेड जितने साइट है वो पिंटरेस्ट से कितना ट्रैफिक ले सकता है। तो मैं यहाँ पर जो कि हम लोगों का नीश था कारपेट क्लीनिंग, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि जो साइट यहाँ पर रैंक कर रहा है, यहाँ पर जो शो रहा है ना, अच्छा ये आप देख सकते हो कि the easiest carpet cleaning hacks ever. अच्छा तो इसका ट्वेंटी टू थाउजेंड फॉलोअर है और आप मंथली व्यू देख सकते हो थ्री लाख नाइनटीन थाउजेंड, ठीक है। और और भी यहाँ पर बहुत सारे हैं, तो मैं एक दो तीन और भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए आप टू पॉइंट फाइव में इसका सिर्फ इतना सब्सक्राइबर है, तो आप देख सकते हो three three point eight three lakh eighty thousand monthly view है ओनली इतना सब्सक्राइबर में, इतना फॉलोअर में। तो आप आ, इसको देख सकते हो कि इसका साइड में क्या है। तो इसी तरह साइट हम लोग बना सकते हैं, राइट। तो गूगल के साथ साथ आपको इस तरह का जो प्लेटफॉर्म है इसको भी टारगेट करना पड़ेगा, ताकि आपका जो साइट गूगल में कभी पेनल्टी आ जाए कि उसका डी इंडेक्स हो जाए। इसका मतलब है कि आपका जो ट्रैफिक है वो डिफरेंट वे से आना चाहिए, राइट। तो अभी आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा इन फ्यूचर। तो यहाँ पर आप अपना नेटवर्क ग्रो करोगे ना तो आपका ट्रैफिक में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। तो इसी तरह आपको अपना जो नीश है आप उसको ऐसे तरह से जो नेटवर्क है आपको बिल्डअप करना पड़ेगा, राइट। सो और यहाँ पर जो अपडेट के बारे में है ना, मैं आपको अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपको बताता हूँ कि ये जो स्केल कंटेंट के अब्यूज़ है, ये इसका मतलब है कि आ, जो एआई के थ्रू बहुत सी लो क्वालिटी कंटेंट को साइड में पब्लिश कर रहे हैं, ये उसको डिटेक्ट करने के बाद उसको डी इंडेक्स कर देगा, ठीक है। तो इसी तरह बहुत सारे साइट डी इंडेक्स ऑलरेडी हो चुका है, तो आप उसको ऐसे यूज़ मत करो। अगर आप एआई यूज़ कर रहे हो तो उसको प्रॉपर वे से यूज़ करो।
अच्छा, उसके बाद है कि साइट रेपुटेशन, कि इसका मतलब है ये कि आप एक साइट में जब अपना लिंक लेने जा रहे हो ना, तो आपको देखना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पर आप देख सकते हो कि एग्जांपल है, आ, हाँ, ये जो पेडे लोन का जो बारे में यहाँ पर बात है ना, जो एक एक साइट अगर पेडे लोन के बारे में है तो उसमें से अगर कोई हेल्थ के बारे में वहाँ पर लिंक दे दिए, ठीक है, तो पे ले पे लोन के बारे में जो कंटेंट है ना, उनमें से अगर कोई हेल्थ नीस या फिर कोई शू नीस के लिंक चले गए तो ये नेचुरल नहीं होगा, ठीक है। तो अगर आप जिस साइट से लिंक लेना चाहते हो आपका कंटेंट और उस साइट का जो कंटेंट जहाँ से आप लिंक लेना चाहते हो उसका रिलेवेंसी होना चाहिए, ठीक है, तभी आपको रेपुटेशन अच्छा मिलेगा, ठीक है। तो गूगल इसके बारे में भी अवेयर कर दिया है, तो इसके ऊपर ये अपडेट है, तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा। और एक चीज़ जो ये एक्सपायर्ड डोमेन, ये काफ़ी पहले गूगल कह चुका है, और ये जो गूगल बार बार कहते हैं ना कि expired domain abuse, most of the time people करते हैं ये कि एक्सपायर्ड डोमेन लेके उसको थ्री, जैसे कि एक हेल्थ रिलेटेड एक्सपायर्ड डोमेन है, उसका क्वालिटी बहुत अच्छा है, तो उसको रीडायरेक्ट कर, कर दिया कि एक किचन नीस में, ठीक है। तो ये एक एथिकल वे नहीं है। तो इसको अगर आप हेल्थ रिलेटेड नीस को लेके एक हेल्थ रिलेटेड एक्सपायर्ड डोमेन के लेकर अगर आप उसके ऊपर ही एक साइट को रेडी कर सकते हो तो आपका अथॉरिटी अच्छा होगा, आप उसके ऊपर काम कर सकते हो। लेकिन गूगल वो भी कह रहे हैं कि वो आप नहीं कर सकते, लेकिन वो पहले भी कर चुका है, ये बहुत दिन पहले ये ऑलरेडी बता चुका है कि एक्सपायर्ड डोमेन के ऊपर ऐसे काम नहीं करना चाहिए। लेकिन एक्चुअली में होता क्या है कि गूगल जो हर वक्त कहते हैं ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो हम लोग उसको एक्सपायर्ड डोमेन का जो वैल्यू है हम लोग उसको अभी भी यूज़ कर रहे हैं, उसको हम लोग यूज़ ही करेंगे, ठीक है। अगर आप थ्री जीरो वन रीडायरेक्ट कर, कर सकते हो तो अपना जो नीस है उसके रिलेटेड एक्सपायर्ड डोमेन फाइंड करो, उसको उसको वही से रीडायरेक्ट करो, ठीक है। और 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 दो तीन जो है ना, जैसे कि कीवर्ड को डोमेन में यूज़ करने में गूगल बार बार बोल रहे हैं कि उसको यूज़ मत करो, लेकिन ऐसे नहीं है। बहुत सारे ऐसे साइट है जो कि सिर्फ रैंक कर रहे हैं क्योंकि उसका डोमेन में उसका कीवर्ड है, राइट, उसका वैल्यू अभी जैसे कि पहले था वैसे ही है, ठीक है। तो आप उतना पैनिक मत हो, ठीक है। मेरा यही सजेशन है कि आप जो भी आप सीख रहे हो एसईओ के रिलेटेड Blogging के बारे में, आप उसको इम्प्लीमेंट करते रहो प्रॉपर वे से, ठीक है, इथिकल वे से आप, ठीक है। और जो कंटेंट का क्वालिटी है उसको आपको मेंटेन करना पड़ेगा। अगर आपके साइट गलती से भी डी इंडेक्स हो गए तो आप उसको वेट करो और दो तीन महीने तक उसको रोल आउट करने दो, तभी एक प्रॉपर आपको रिजल्ट मिलेगा कि एक्चुअली में हुआ क्या है, तब आप जाके उसको मॉडिफाई करने लगो, ठीक है। तो इस वीडियो बस इतना ही तक। अगर आपको इस वीडियो का अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि मेरे न्यू वीडियो आपको जल्दी से शो हो जाए। Thank you.